हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? रक्षा आरजू की रसोई में आज हम बना रहे हैं भाजी बड़ा। भाजी बड़ा बनाने के लिए मैंने उड़द की दाल, चना की दाल और मूंग की दाल, इन तीनों दालों को रात में भिगो कर रख दिया था। अब इनको हम निकाल लेते हैं। अब इसको हम इस तरह से पीस रहे हैं। आप चाहो तो इसको मिक्सी में रख कर भी पीस सकते हैं, नहीं तो इसी तरह इनको अच्छे से पीस सकते हैं। इनका हमें ज़्यादा फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, बस इसको दरदरा पीसना है। आप देख सकते हैं किस तरह यह दरदरा पिसा है, इस तरह ही पीसना है। आज मेरी माँ सिलबट्टे पर पीस रही हैं। यह उड़द की दाल पिस चुकी, अब यह मूंग दाल है, इसको भी इसको भी थोड़ा दरदरा पीसना है। तीनों दालों को एक साथ ही हम मिला देंगे। इस तरह भाजी बड़ा बनते हैं तो बहुत ही टेस्टी भाजी बड़ा बनकर तैयार होते हैं। भाजी बड़ा बनाने में बहुत ही कम समय लगता है। लगभग इसको बनाने में हमें बीस मिनट का समय ही लगता है। और यह लहसुन, अदरक, हरी मिर्ची, इनको भी हम सिलबट्टे पर रखकर नमक डालकर अच्छे से पीस लेंगे। इनका एक पेस्ट तैयार करना है। अब इसके साथ एक चम्मच जीरा और आधी चुटकी भर हींग डाली है। हींग से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और टेस्ट बढ़ जाता है भाजी बड़े का। इन सारी चीज़ों को एक साथ अच्छे से हाथों से इस तरह आप देख सकते हैं किस तरह से मेरी माँ इनको फेंट रही है। आप इस तरह इनको फेंटें हाथों से। अब आप भाजी बड़ा में भाजी डालनी है तो आप पालक की भाजी या मेथी की भाजी या जो भी आपके पास भाजी हो आप वो डाल सकती हैं। मैं इसमें यह नौरपा की भाजी डाल रही हूँ। नौरपा की भाजी डालने से भाजी बड़ा का टेस्ट बहुत ही बढ़ जाता है। बहुत ही स्वादिष्ट भाजी बड़ा लगती है नौरपा की भाजी वाली। इस तरह गोली बनाएं। आप देख सकते हैं किस तरह से मैं गोली बना रही हूँ। इस तरह से आप गोली बना के सारी गोली बना कर रख लें। आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। इससे आने वाली मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। इस तरह से मैंने सारी बॉल बनाकर रख ली हैं। अब गैस पर हम कढ़ाई रखेंगे। पहले से ही मेरी माँ ने कढ़ाई रख दी है, वह उसमें तेल डालकर तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम भाजी बड़ा इस तरह से छोड़ें।
गैस की फ्लेम हमें लो रखनी है, क्योंकि पहले तेल अच्छे से गर्म हो चुका था। अब हम भाजी बड़ा को निकाल लेते हैं। इसको अलट पलट कर सेंकते हुए इनको निकाल लें। यह रेसिपी मेरी माँ की है। यदि आप लोगों को यह रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और कमेंट करके बताना कि यह भाजी बड़ा की रेसिपी आपको कैसी लगी है। इस तरह से एक गिलास की मदद से या जो भी हो आपके पास, उसकी सहायता से इसको चपटा कर दें। इस तरह इस तरह चपटा कर दें। फिर उसके बाद एक बार इनको हम फिर से फ्राई करेंगे। इसको भी हमें हाई फ्लेम पर पकाना है। अब हाई फ्लेम पर ही हमें तलना है, क्योंकि इस तरह से तलने से जो भाजी बड़ा है वह बहुत ही कुरकुरे हो जाते हैं और खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं। आप इन भाजी बड़ों को चटनी, दही, सॉस जिसके साथ भी खाना चाहें उसके साथ सर्व कर सकते हैं। यह भाजी बड़ा तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं और बहुत ही कम समय में बनकर तैयार हो जाते हैं। आप देख सकते हैं भाजी बड़ा कितने अच्छे बने हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। धन्यवाद। Thank you.